अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. आज के लेक्चर में हम Geometry में मौजूद तमाम 2D figures के formulas, उनके कॉन्सेप्ट्स विद Diagrams डिस्कस करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम जिन 2D Diagrams को डिस्कस करेंगे पहले उनको देख लेते हैं। सबसे पहले Square को डिस्कस किया जाएगा, उसके बाद रेक्टेंगल्स के सारे formulas को डिस्कस किया जाएगा। थर्ड नंबर पे हम ट्रायंगल्स के सारे कॉन्सेप्ट्स देखेंगे। फोर्थ नंबर पे हम Circle की तमाम टर्मिनोलॉजीज को देखेंगे। फिफ्थ नंबर पे हम Semicircle की सारी टर्मिनोलॉजीज देखेंगे और लास्ट पे हम Parallelogram के बारे में कुछ डिस्कस करेंगे। तो ये हमारे आज के लेक्चर का कंटेंट है। लेक्चर को एंड तक देखिए ताकि आपको तमाम 2D figures के सारे कॉन्सेप्ट्स और formulas की प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो सके। सबसे पहले हम Square के formulas को डिस्कस करते हैं। Square की क्या डेफिनेशन होती है? एक ऐसी क्लोज्ड फिगर जिसकी चार साइड्स हों और चार एंगल्स हों और वो चारों साइड्स इक्वल भी होनी चाहिए और एंगल्स भी इक्वल होने चाहिए। तो ये आपके पास एक डायग्राम दिखाई गई है जिसको Square कहा जाता है, जिसमें चारों लेंथ्स आप देख सकते हैं उनकी वैल्यू इक्वल है, एल के इक्वल है और जो चारों एंगल्स हैं वो भी इक्वल हैं, 90 डिग्री के हैं। तो इस फिगर को आप Square बोलेंगे। अब इसका जो perimeter होता है तो वो रेड लाइन के साथ जो बॉर्डर है वो शो किया गया है। तो इसकी जो बाउंड्री की लेंथ है वो आप अगर ऐड करें चारों साइडों को तो four L plus L plus L plus L, four times आप एल को ऐड करें तो इसका perimeter का फार्मूला आपके पास बनेगा फोर एल। तो अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि हमें एक Square का perimeter बताइए अगर उसकी एक साइड की लेंथ टू सेंटीमीटर हो, तो आप टू सेंटीमीटर को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, आपके पास perimeter का आंसर आ जाएगा। और इसका जो एरिया होता है वो लेंथ मल्टीप्लाई बाय जो इसकी दूसरी विड्थ बोलते हैं ना, तो इस Square के केस में लेंथ और विड्थ इक्वल होती हैं, तो आप एल मल्टीप्लाई बाय एल करें या फिर उसको एल Square लिख दें तो आपके पास Square का एरिया आ जाएगा। अगर टू सेंटीमीटर एक साइड की लेंथ है, आपसे एरिया पूछा जा रहा है तो two centimetre multiply by two centimetre, आप कहेंगे फोर सेंटीमीटर Square इसका एरिया है। ये मैंने एक लाइन ड्रा की है, इस लाइन को आप डायगोनल बोलते हैं, ठीक है। तो एक Square में आपके पास दो डायगोनल्स होते हैं, एक इस तरह और एक इस तरह। अब इस डायगोनल की लेंथ कैसे फाइंड करते हैं, ये पाइथागोरस थ्योरम से करते हैं, ये हम आगे स्लाइड्स में देख लेंगे।
नेक्स्ट आपके पास Rectangle है। Rectangle की डेफिनेशन क्या होती है, इसमें तमाम एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं और इसमें जो अपोजिट साइड्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं और इक्वल होती हैं। ये आपके पास एक डायग्राम शो की गई है, इसमें आप देखें विड्थ आमने सामने वाली लेंथ पैरेलल हैं और एक दूसरे के जो अपोजिट साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल हैं। या आप यूं भी कह सकते हैं कि अगर लेंथ और विड्थ बराबर नहीं होंगे तो वो Rectangle होगी, अगर लेंथ और विड्थ इक्वल होंगे तो वो Square हो जाएगा। अब इस केस में perimeter क्या होगा, आप अगर ऐड करते हैं L plus W plus L plus W तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसका जो perimeter होगा two into L plus W होगा। तो इसमें जो L है वो लेंथ है और जो W है वो विड्थ है। तो अगर आपको लेंथ और विड्थ दी गई है, perimeter पूछा जा रहा है, तो आप ये वाला फार्मूला लगाएं, इसमें L और W पुट करें, आपके पास perimeter का आंसर आ जाएगा। अगर आपसे इसका एरिया पूछा जा रहा है तो आप लेंथ और विड्थ को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास इसका एरिया आ जाएगा, जो कि आपके पास येलो कलर में शो किया गया है। इसमें भी इसी तरह डायगोनल्स दो होते हैं, ये एक क्रॉस में लाइन, ये डायगोनल और एक दूसरी लाइन, तो Rectangle में भी आपके पास दो डायगोनल्स एग्जिस्ट करते हैं। अब हम Triangle के formulas को डिस्कस करते हैं। ट्राइगोलन, सॉरी, Triangle ऐसी पॉलीगॉन को बोलते हैं जिसमें तीन एजेस हों और तीन ही वर्टिसेस हों, मतलब उसकी ना तीन साइडें होंगी और तीन ही उसके कॉर्नर होंगे। ये आपके पास एक Triangle बनी हुई है। इस Triangle को आपके पास राइट Triangle कहा जाता है। अब इनके बाकी जो चीजें हैं वो भी हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करते हैं कि किस किस तरह की Triangle को कैसे कैसे सॉल्व करना है। तो इसमें जो आपके पास ये नीचे चीज है इसको बेस बोलते हैं, जो ऐसे परपेंडिकुलर हो उसको हाइट बोलते हैं, और जो ये इंक्लाइंड साइड है इसको हाइपोटेन्यूज भी बोलते हैं। तो इसमें सबसे पहले अगर आपने perimeter फाइंड करना है तो सिंपल आप Triangle की तीनों साइड्स को एडअप कर दें, A plus B plus C. Red colour में जो इसका बॉर्डर है वो perimeter है, तो आपके पास perimeter का ये फार्मूला आ जाएगा। अगर आपको Triangle की तीनों साइड्स की लेंथ दी गई है, आपसे perimeter पूछा जा रहा है, तो आप सिंपली उनको एडअप कर देंगे, आपके पास आंसर आ जाएगा। अगर इसका एरिया आपने फाइंड करना है तो एरिया का फार्मूला ये होता है कि half multiply by base multiply by height. Base जो है वो नीचे वाली लेंथ को बोलते हैं जो कि हॉरिजॉन्टल है, और हाइट जो है वो परपेंडिकुलर हाइट होनी चाहिए जो कि सी के साथ डिनोट की गई है। तो अगर एरिया का फार्मूला आपसे पूछ, एरिया की वैल्यू पूछी जाएगी तो बेस और हाइट मौजूद होने चाहिए, आप बेस और हाइट सब्स्टिट्यूट करेंगे, आपके पास Triangle के एरिया का आंसर आ जाएगा। अब हम डिस्कस करते हैं पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है। ये आपके पास एक Triangle है। इस Triangle में मैंने जैसे बताया कि जो नीचे हॉरिजॉन्टल लाइन है वो बेस है और जो ऐसे वर्टिकल होता है उसको परपेंडिकुलर बोलते हैं। इनके याद रखने का आसान तरीका ये है कि 90 डिग्री के सामने जो होगा उसको आप हाइपोटेन्यूज बोलते हैं। अब देखें 90 के सामने जो साइड है वो ए है, उसको आप हाइपोटेन्यूज बोलेंगे, इंक्लाइंड लाइन होती है। और जो थीटा के सामने साइड होती है उसको आप परपेंडिकुलर बोलते हैं, और जो तीसरी साइड आ जाती है उसको आप बेस बोलते हैं।
अब Square के केस में और Rectangle के केस में जो डायगोनल था वो इस केस में हाइपोटेन्यूज बन चुका है, तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगाकर डायगोनल की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? आपके पास ये फार्मूला है, hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. तो आप यहाँ पे ए, बी और सी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके जो आपको रिक्वायर्ड है वो वैल्यू आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका एरिया भी आपके पास वैसे ही होगा जैसे half multiply by base multiply by height, या फिर परपेंडिकुलर अगर कह देता है तो फिर भी आपने कंफ्यूज नहीं होना, वो हाइट की बात ही कर रहा है। ये देखें आपके पास डायग्राम अब इस तरह की आ गई है और इसमें कहा जा रहा है कि हमें एरिया बताएं, तो आपने इसमें बेस वो है जो नीचे शो की गई है बी, और हाइट जो है वो बिल्कुल परपेंडिकुलर हाइट, बेस की टॉप कॉर्नर से जो हाइट है वो आपने इधर लिखनी है और आपके पास इस Triangle का एरिया आ जाएगा। अब लेट सपोज आपसे ये बेस भी नहीं, आपको हाइट इस तरह जो परपेंडिकुलर है वो नहीं गिवन, आपको Triangle की तीनों साइड्स का बताया गया है और Triangle की शक्ल नहीं बताई गई कि वो राइट Triangle है या कौन सी है। आपको बस Triangle की तीनों साइड्स का बता दिया है जी, एक साइड 5 सेंटीमीटर है, एक 8 सेंटीमीटर है, एक 15 सेंटीमीटर है। तो फिर आप एरिया कैसे फाइंड करेंगे, उसके लिए आप ये वाला फार्मूला यूज करेंगे। इसको हीरोज फार्मूला भी कहते हैं। आपके पास फार्मूला क्या है, square root S into S minus A into S minus B into S minus C. इसमें जो एस है वो आपके पास एस के लिए ये वाला फार्मूला यूज होना है, A plus B plus C को एडअप करेंगे, 2 पे डिवाइड करेंगे तो ये एस की वैल्यू आ जाएगी। तो फार्मूला में एस की जगह पे ये वाली वैल्यू पुट करनी है और ए बी सी Triangle की तीनों साइड्स की लेंथ हैं वो आप पुट करें, उनको मल्टीप्लाई करें, Square रूट लें तो आपके पास Triangle के एरिया का आंसर आ जाएगा। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Triangle की एक और कैटेगरी है जिसका question most of the time papers में आता है। हमें यह बताना होता है कि एक इक्विलेटरल Triangle का perimeter या एरिया क्या होता है। तो इक्विलेटरल Triangle की डेफिनेशन आपको इस चैनल की बाकी वीडियोस में मिल जाएगी, जहां पे मैंने टाइप्स ऑफ Triangles को डिस्कस किया हुआ है। मजीद मैं यहां पे भी बता देता हूं, इक्विलेटरल Triangle ऐसी Triangle को बोलते हैं जिसमें तीनों साइड्स की लेंथ्स इक्वल होती हैं और सारे एंगल जो हैं वो 60 60 60 के होते हैं। तो ये आपके पास एक एंगल है जिसमें आप देख सकते हैं तीनों साइड्स ए ए ए इक्वल हैं एक दूसरे के। तो ऐसी Triangle में अगर आप perimeter फाइंड कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, A plus A plus A, तो आपके पास perimeter का आंसर क्या आएगा, 3 इंटू ए। तो अगर आपसे यह कहा जा रहा है कि एक इक्विलेटरल Triangle है जिसकी एक साइड की लेंथ 10 सेंटीमीटर है, हमें बताएं उसका perimeter क्या होगा, तो 3 मल्टीप्लाई बाय 10 करेंगे तो 30 सेंटीमीटर उसका perimeter आ जाएगा।
और अगर आपने इस Triangle का एरिया फाइंड करना है, इक्विलेटरल Triangle का एरिया पूछा गया है, तो आपने डायरेक्ट ये फार्मूला यूज करना है। इस फार्मूला में क्या बताया गया है, square root three divided by four multiply by A square. इसमें जो ए है वो Triangle की किसी एक साइड की लेंथ है। अब वो तीनों बराबर हैं, वो कोई भी दे दे, वो कहे जी एक इक्विलेटरल Triangle है इसमें एक साइड की लेंथ टेन सेंटीमीटर है, हमें बताइए उसका एरिया क्या होगा। तो आप एक ही जगह पे टेन पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास इक्विलेटरल Triangle का एरिया आ जाएगा। अब हम Circle की टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस करते हैं। Circle एक राउंड शेप को बोलते हैं जिसमें कोई भी कॉर्नर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल राउंड शेप हो। आपके सामने ये Circle की डायग्राम शो की गई है। देखें जो इसमें रेड कलर में है, जो इसकी आउटर पेरिफेरी है, उसको आप circumference बोलते हैं। जो इसमें ग्रीन कलर की लाइन है जो कि बिल्कुल वर्टिकल है, इसको diameter बोलते हैं। Diameter क्या होता है? Diameter ऐसी लाइन जो Circle को टू पॉइंट्स पे टच करे और सेंटर से पास करे। तो आप देख लें ग्रीन लाइन ऐसी है जो Circle को टू पॉइंट्स पे टच कर रही है और सेंटर से पास कर रही है, तो इसको आप diameter बोलेंगे। और जो diameter का हाफ होता है वो आपके पास radius होता है, तो ब्लैक कलर में आपके पास radius को भी डिनोट किया गया है। तो ये Circle की टर्मिनोलॉजीज हैं। अब हमने इसका circumference बताना है, तो circumference जो इसकी रेड लाइन में शो किया गया ना वो circumference है, तो उसका फार्मूला होगा टू पाई आर. अगर आपको radius गिवन है तो आप c is equal to two pi r इससे फाइंड कर सकते हैं circumference. अगर आपको diameter गिवन है तो आप पाई डी ये वाला फार्मूला यूज कर सकते हैं। अगर आपसे इस Circle का एरिया पूछा जा रहा है तो एरिया फाइंड करने के लिए आपने करना है पाई आर Square, और अगर diameter गिवन है तो आप करेंगे pi d square divided by four. और आपको ये एडिशनली इंफॉर्मेशन दी जा रही है कि diameter जो है वो radius का टू टाइम्स होता है। तो अगर आप diameter वाले formulas नहीं याद रखना चाह रहे या radius वाले नहीं याद रखना चाह रहे तो एक चीज वाले formulas याद रख लें, radius वाले याद रख लें या diameter वाले याद रख लें। आप ये रिलेशन याद रख लें कि d is equal to two r होता है, यहां से आप diameter इजीली निकाल सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली आप क्वेश्चंस को मजीद प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास है जी Semicircle. Semicircle बोलते हैं कि आपके पास एक Circle कंप्लीट होना, उसको अगर आप बिल्कुल हाफ कर दें, एग्जैक्टली हाफ, तो उसको आप Semicircle बोलते हैं। डेफिनेशन देखें, half of a circle measuring 180 degrees. तो आपके पास इस ऐसी डायग्राम, ऐसा Circle जिसको आप बिल्कुल हाफ, एग्जैक्टली हाफ कट कर दें तो वो आपके पास Semicircle बन जाता है। ये देखें, ये डायग्राम शो की गई है।
इसमें आपके पास पूरे Circle का एक लेफ्ट स्फीयर दिखाया गया है जिसको आप Semi-Circle बोलते हैं। अब इसका circumference फाइंड करने का फार्मूला क्या है आपके पास, r into two plus pi. अगर radius गिवन है तो आप इसमें फार्मूला पुट करें, वैल्यूज पुट करेंगे radius की, r into two plus pi. अगर आपको diameter गिवन है तो आप d plus pi d divided by two इसमें वैल्यू पुट करके आप Semi-Circle का circumference निकाल सकते हैं। अगर आपसे इस Semi-Circle का एरिया पूछा जा रहा है तो फिर आपने pi r square divided by two कर देना है या फिर pi d square divided by eight कर देना है। तो वही बात जो मैंने पहले रिपीट की थी कि अगर आपको diameter वाले formulas नहीं याद करने, सिर्फ radius वाले याद रख लें, तो आप d is equal to two r इस रिलेशन को यूज करके दूसरी क्वांटिटी भी फाइंड कर सकते हैं। तो आप सिर्फ radius वाले formulas याद रख लें, अगर diameter आता है तो उसको टू पे डिवाइड करके radius आ जाएगा, radius को इस फार्मूला में पुट कीजिएगा, आपके पास circumference भी आ जाएगा, एरिया भी आ जाएगा। लास्ट 2D diagram आपके पास है जी Parallelogram. Parallelogram कहते हैं एक quadrilateral with two pairs of parallel sides. आप इसकी आसान डेफिनेशन यूं समझ लें कि एक चार कोनों वाली ऐसी पॉलीगॉन जिसमें दो पेयर्स ऐसे हों जो आपस में पैरेलल होने चाहिए और एंगल की कोई लिमिटेशन नहीं है। आपके पास Rectangle से ये जो डायग्राम है काफी मैच करती है, लेकिन Rectangle में ये शर्त होती है कि चारों एंगल 90 डिग्री के होने चाहिए, जबकि इस डायग्राम में कोई शर्त नहीं है कि चारों एंगल 90 के हों या जितने मर्जी के हों, उससे हमारा कंसर्न नहीं है। तो आप देख सकते हैं इसमें दो साइड्स, जो साइड ए और ए आपस में पैरेलल हैं, बी और बी आपस में पैरेलल हैं, तो दो पेयर्स आगे पैरेलल साइड के और एंगल की कोई लिमिटेशन नहीं है, आप इसमें कोई मर्जी एंगल रख सकते हैं। तो ये आपके पास पैरेलल की, Parallelogram की डायग्राम है। अब इसका perimeter कैसे फाइंड करेंगे, आप चारों साइड्स की लेंथ जो कि रेड कलर में शो की गई है उनको ऐड कर दें, तो A plus B plus B A plus B, तो आप इसको लिख सकते हैं two times A plus B. तो इसमें अगर आपको Parallelogram की साइड्स दी गई हैं ए और बी, आपसे perimeter पूछा जा रहा है तो आप ए और बी सब्स्टिट्यूट करेंगे, आपके पास perimeter आ जाएगा। ऑन द अदर हैंड अगर आपसे एरिया पूछा जा रहा है तो आपने ये जो इसकी बेस है जिसको बी के साथ डिनोट किया गया उसको मल्टीप्लाई करना है एच के साथ, ए के साथ मल्टीप्लाई नहीं करना, आपने एच के साथ मल्टीप्लाई करना है जो कि परपेंडिकुलर हाइट होती है। तो अगर Parallelogram का एरिया पूछा जा रहा है तो ये बी मल्टीप्लाई बाय एच होगा, एच आप डायग्राम में देख सकते हैं परपेंडिकुलर हाइट है, तो ये Parallelogram का एरिया आ जाएगा आपके पास। इसका डायगोनल देखें, ये अपोजिट कॉर्नर्स को अगर आप मिला देते हैं तो आपके पास ये एक डायगोनल बन जाता है और इसी तरह ये दूसरा डायगोनल है। तो Parallelogram में भी आपके पास दो डायगोनल्स एग्जिस्ट करते हैं। तो ये था आपके पास Geometry के 2D figures का सारा इंट्रोडक्शन। जो स्टूडेंट्स गेट, नेट और हैट की प्रिपरेशन के लिए हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, हमारा ऑनलाइन कोर्स पढ़ना चाहते हैं, वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवाई जाएगी।
Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.